Hello students, now this is the second video of chapter number 8 class 5 mathematics. In this we will study about how we add and subtract in measurement. तो हम क्वेश्चन एक्सरसाइज 8.4 से देखें तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका add 280 metre 15 centimetre 412 metre 37 centimetre 608 metre and 93 centimetre इनको आपने ऐड करना है। तो आपने ऊपर मीटर का अलग बना लिया सेंटीमीटर का अलग। 280 मीटर तो 280 मीटर के नीचे 15 सेंटीमीटर 15 आपका सेंटीमीटर के नीचे। 412 मीटर 400 आपका मीटर के नीचे। 37 मीटर्स तो 37 आपका सेंटीमीटर के नीचे। 600 मीटर्स आपका मीटर के नीचे। 93 सेंटीमीटर्स 93 आपका 7 सेंटीमीटर्स के नीचे। सिंपली ऐड करना है। 5 प्लस सेवन होता है हमारा 12 12 प्लस थ्री फिफ्टीन फिफ्टीन का फाइव यहाँ one carry one plus three four four plus nine is thirteen thirteen plus one fourteen fourteen का वन यहाँ one carry two plus eight ten ten plus one eleven eleven का वन यहाँ one carry eight plus one nine nine plus one ten ten का ज़ीरो यहाँ one carry two plus four six six plus six twelve twelve plus one thirteen तो क्या बन गया आपका ये? Thirteen hundred one metre forty five centimetre तो आपका आंसर आ गया thirteen hundred one metre forty five centimetre एक और पार्ट देखेंगे fourth part seven hundred nine litre three ninety two millilitre five hundred six litre seven forty five millilitre two hundred twelve litre ninety five millilitre तो लीटर के लिए अलग बनाया, मिलीलीटर के लिए अलग सेवन हंड्रेड नाइन लीटर के नीचे three hundred ninety two millilitre five hundred six litre के नीचे seven forty five millilitre two hundred twelve litre के नीचे, अब ये नाइन्टी फाइव है तो फाइव आपका वंस प्लेस के नीचे ही आएगा और नाइन आपका टेंस प्लेस के नीचे। आप इसको यहाँ नाइन और यहाँ फाइव नहीं लिखेंगे। फाइव वंस प्लेस के नीचे ही और नाइन आपका टेंस प्लेस के नीचे, यहाँ पे आपका हंड्रेड प्लेस के नीचे अपने आप आप ज़ीरो ऐड करेंगे। अब आप सिंपली ऐड कर देंगे। Five plus five ten ten plus two twelve. Twelve का टू यहाँ one carry. Nine plus four हो गया आपका थर्टीन थर्टीन प्लस नाइन हो गया आपका twenty two twenty two plus one twenty three. Twenty three का थ्री यहाँ two carry. Three plus seven हो गया ten ten plus zero ten ten plus two twelve. Twelve का टू यहाँ one carry. Nine plus one ten ten plus six sixteen sixteen plus two eighteen. Eighteen का एट यहाँ one carry. One plus one two. Seven plus five forty twelve twelve plus two fourteen. तो आपका आंसर आ गया fourteen twenty eight litres two thirty two millilitres. इसी तरह से आप इसके बाकी पार्ट्स करेंगे। Now question number two is subtract. आपको इसमें क्या करना है? सब्ट्रैक्ट। आपको 218 मीटर 50 सेंटीमीटर को सब्ट्रैक्ट करना है 500 मीटर 656 सेंटीमीटर। अगर फ्रॉम लिखा होता है तो फ्रॉम के पहले जो बाद वाली डिजिट होती है वो ऊपर आती है और पहले वाली नीचे।
मीटर अलग कर लिया, सेंटीमीटर अलग। 515 मीटर के नीचे, 56 सेंटीमीटर सेंटीमीटर के नीचे, 218 मीटर के नीचे, 50 सेंटीमीटर सेंटीमीटर के नीचे। तो सिक्स में से ज़ीरो गया सिक्स, फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, फाइव में से एट नहीं जाता, बोरो करेंगे फिफ्टीन बनेगा, फिफ्टीन में से एट गया सेवन, इसने बोरो दिया था तो ये ज़ीरो बन गया, फिर इसने बोरो कैरी लिया तो ये बन गया टेन, टेन में से वन गया नाइन, इसने बोरो दिया था तो ये फाइव का फोर बन गया, फोर में से टू गया टू, तो आपका आंसर आ गया two ninety seven metre six centimetre. इसी तरह से सब्ट्रैक्शन के बाकी पार्ट्स हैं वो आप लोग खुद ट्राई करेंगे। Now move to the story sums related to addition and subtraction. First question देखें कि आइलैंड में पहुंचने के लिए जोन 6.5 किलोमीटर शिप से जाता है और 4 किलोमीटर 275 मीटर बोट से जाता है, तो टोटल डिस्टेंस उसने कितना ट्रेवल किया है। तो डिस्टेंस जो उसने शिप से किया वो 6.5 और जो उसने बोट से किया वो 4 किलोमीटर टू फोर, अ, टू सेवेंटी फाइव मीटर। अब ये आपका किलोमीटर में है और ये किलोमीटर और मीटर में, तो अगर आप इसको कन्वर्ट करें तो हमारा क्या आएगा 4.275, क्योंकि थ्री जीरोज होते हैं तो डायरेक्ट लिख दिया मैंने। अगर आपको डायरेक्ट क्लियर हो रहा है तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, वरना आप कन्वर्ट करके भी देख सकते हैं, जो हमने ऑलरेडी फर्स्ट थ्री एक्सरसाइज में सीखा है। तो ये हो गया आपका 4.275 किलोमीटर। तो इतना वो शिप से गया, इतना वो बोट से, तो टोटल डिस्टेंस दोनों को प्लस करूंगी। आप 6.5 में 4.275 ऐड कर रही हूँ, तो यहाँ पे मैं इसको लाइक डेसिमल्स में कन्वर्ट करूंगी। लाइक डेसिमल्स मतलब डेसिमल प्लेसेस सेम होने चाहिए, तो सेम डेसिमल्स प्लेसेस मतलब मैं पीछे अगर जीरो ऐड कर दूं तो डेसिमल में वैल्यू चेंज नहीं होती, तो मैंने टू जीरोज ऐड कर दिए। Zero plus five five, zero plus seven seven, five plus two seven, six plus four ten, तो आंसर आ गया आपका ten point seven seven five kilometre. Now third question देखें कि पीटर थर्टी के जी फाइव हंड्रेड ग्राम का वेट है, जूली उससे वन के जी सेवन फिफ्टी ग्राम ज़्यादा है, तो जूली का कितना वेट होगा ये बताना है। तो अगर पीटर के एक वेट में जूली का वेट ऐड कर दूं तो जूली कितनी उससे ज़्यादा है वो ऐड कर दूं तो मेरा जूली का वेट आ जाएगा। तो आप इसमें क्या करेंगे, पीटर का वेट दे रखा है थर्टी के जी फाइव हंड्रेड ग्राम, जूली उससे कितनी हैवी है वन के जी सेवन फिफ्टी ग्राम, तो जूली का कितना वेट हो गया, दोनों को ऐड करेंगे, zero plus zero zero, zero plus five five, seven plus five twelve, twelve का टू यहाँ one carry, one plus one two और ये थ्री एज इट इज. तो आपका जूली का वेट कितना आ गया थर्टी टू के जी two fifty gram. Now question number two है कि मोहित की पेंसिल जो है ten point seven five centimetre, ten point five centimetre long है और रोहित की pencil one twenty one millimetre long है। ये सेंटीमीटर में है और ये मिलीमीटर में, तो किसकी पेंसिल ज़्यादा बड़ी है और कितनी ज़्यादा बड़ी है ये हमको बताना है।
तो मोहित की पेंसिल थी 10.5 सेंटीमीटर, तो मैं इसको मिलीमीटर में कन्वर्ट कर रही हूँ। तो जब हम सेंटीमीटर टू मिलीमीटर जाते हैं तो हम क्या करते हैं, 10 से मल्टीप्लाई। तो मैंने क्या किया, 10.5 को 10 से मल्टीप्लाई किया, इसका डेसिमल हटाया तो डिवाइड में 10 आ गया, 10 से 10 कैंसिल, सिर्फ रह गया 105। तो मोहित की पेंसिल की लेंथ मिलीमीटर में आ गई आपके पास 105 मिलीमीटर, और रोहित की पेंसिल की लेंथ थी 121, तो 105 आपका 121 से छोटा है, it means Rohit की पेंसिल लॉन्गर है। कितनी लॉन्गर है, दोनों को मैं माइनस कर दूंगी। तो 121 में से 105 मैंने माइनस किया तो मेरा आंसर आया 16। तो रोहित की पेंसिल बड़ी है मोहित से, कितनी बड़ी है, 16 मिलीमीटर। सुमन ने थ्री के जी टू फिफ्टी ग्राम पोटैटोज परचेज किए, टू के जी फिफ्टी ग्राम अनियंस और हाफ के जी टमाटोज। तो टोटल वेट बताना है उसका वेजिटेबल्स का, उसने कितना परचेज किया। तो वेट ऑफ पोटैटोज था थ्री के जी टू फिफ्टी ग्राम, अनियंस था टू के जी फिफ्टी ग्राम, और जो वेट था उसका टमाटोज का, तो टमाटोज का वेट था हाफ के जी। तो हाफ के जी क्या होता है, पहले ग्राम में कन्वर्ट कर रही हूँ, हाफ को थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया, thousand into one, one thousand by two कितना आ गया, फाइव हंड्रेड ग्राम। तो टमाटोज का वेट हो गया आपका फाइव हंड्रेड ग्राम। किलोग्राम में कुछ नहीं है तो उसमें इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे, जीरो। तो टोटल वेट निकालने के लिए ऐड कर दिया, zero plus zero plus zero zero, five plus five ten, zero यहाँ one carry, two plus five seven plus one eight, three plus two five. तो आंसर आ गया आपका फाइव के जी एट हंड्रेड ग्राम। तो वेजिटेबल्स उसने कितनी परचेज की, फाइव के जी एट हंड्रेड ग्राम। सिक्स क्वेश्चन देखें तो एक जग से टू लीटर वाटर है एक जग में, उसमें से सेवनटीन फिफ्टी मिलीलीटर वाटर हमने निकाल लिया, तो कितना लीटर वाटर रह गया जग में, लीटर्स में निकालना है। तो आपका जो वाटर था वो था टू लीटर, उसको मैंने मिलीलीटर में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो टू थाउजेंड मिलीलीटर वाटर था, निकाला कितने, सेवनटीन फिफ्टी मिलीलीटर, तो कितना रह गया, टू थाउजेंड में से सेवनटीन फिफ्टी मैंने माइनस कर दिया। तो जब हम टू थाउजेंड में से सेवनटीन फिफ्टी माइनस करेंगे तो आंसर आएगा टू फिफ्टी। तो टू फिफ्टी मिलीलीटर आपका उसमें वाटर रह गया। अब उसको हमें लीटर्स में निकालना है, तो लीटर्स में कन्वर्ट करने के लिए थाउजेंड से डिवाइड किया तो वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, क्या रह गया, twenty five by ten, twenty five by hundred. अब दो जीरोज हैं तो दो डिजिट से पहले पॉइंट लगेगा, तो यहाँ पे टू फाइव से पहले पॉइंट लगा दिया, उसके आगे कोई डिजिट होनी कंपलसरी होती है तो हमने क्या लगा दिया, जीरो, तो क्या बन गया, zero point two five litres. Ninth question देखें तो रिचर्ड का वेट है twenty eight K G two fifty gram और सैम का वेट है twenty eight point five kilogram, तो किसका वेट ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है। ये सेम आपका फर्स्ट क्वेश्चन की तरह है, सेकंड क्वेश्चन की तरह है। तो वेट आपका रिचर्ड का था two eight twenty eight kilogram two fifty gram, तो ये पॉइंट अगर मैं इसको पूरा किलोग्राम में कन्वर्ट करूं तो क्या आएगा, 28.250 kilogram और सैम का था 28.5 किलोग्राम। तो अगर मैं इसको लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करूँ तो पीछे टू जीरोज ऐड कर दी तो 28.25 किलोग्राम रिचर्ड का वेट है और 28.500 सैम का। तो 250 आपका 500 से कम है, it means Sam का वेट ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है, दोनों को क्या करेंगे माइनस। तो दोनों को जब मैंने माइनस किया तो आया मेरा 250। पीछे की तरफ आ रहा है डेसिमल की तरफ, तो कितना वेट ज़्यादा है 0.250 किलोग्राम, और या फिर मैं बोलूँगी इसको 250 ग्राम्स। तो सैम का वेट ज़्यादा है 250 gram as compare to Richard. Now this is the completion of exercise ten eight point five. Now we will study about the next exercise and the next concept in the next videos.